आप सभी को नमस्कार, स्वागत करते हैं आपका हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, Yamuna authority का ड्रॉ हो चुका है, ड्रॉ संपन्न हो गया। जो लोगों ने इन्वेस्ट के हिसाब से प्लॉटों में इन्वेस्ट किया था, यानी कि, कि सिर्फ निकल जाए और बेचना है, तो उनके भी प्लॉट मार्केट में आ चुके हैं। अब वो ऐसी भी चीज़ है क्योंकि लेकिन अभी वो लोग बहुत ज़्यादा रेट मांग रहे हैं, इतना प्रीमियम खासकर मार्केट में चलता नहीं जितना वो लोग डिमांड कर रहे हैं, क्योंकि उनकी भी गलती नहीं है, मैं इसमें उनको भी गलत नहीं ठहराऊंगा। दरअसल उन्होंने यहाँ इन्वेस्ट ही आज के प्लॉटों के रेट को देखकर किया था कि अगर पच्चीस नौ सौ का रेट है, हम निकल भी जाता है तो हम भाई मार्केट में कोई चीज़ है दो, अगर 300 मीटर भी लेने जाओगे तो दो का दो पाँच दो दस से नीचे का आपको प्लॉट मिलेगा नहीं, अस्सी पिचासी नब्बे पचानवे ऐसे भी हैं, लेकिन आपको इससे नीचे चीज़ें आने वाली नहीं है। अब 300 मीटर का प्लॉट कोई भी है यार, सतहत्तर लाख रुपए का प्लॉट बैठा, सतहत्तर अठहत्तर लाख रुपए का है, पच्चीस नौ सौ के हिसाब से लगा लेना आप, और वो आपको मार्केट में कोई चीज़ एक पचानवे, एक अस्सी, दो दस ऐसे मिल रही है, तो फिर भी बहुत बड़ा डिफरेंस हो गया। तो आदमी ये सोचता है कि इस पर ज़्यादा नहीं है तो भाई एक करोड़ रुपए तो ऊपर ले ही लूँ, है ना। तो उन लोगों की उम्मीदें गलत है, तो वो मार्केट में रेट आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि बहुत सारे प्लॉट्स ऐसे हैं कि अभी रजिस्टर्ड नहीं होंगे। कई ब्लॉक ऐसे जो मौके पे नहीं लगे, यानी कि जो पुरानी अलॉटमेंट है 2017-18 वाली, वो भी अभी मौके पे नहीं लगी है। तो व्यक्ति यही सोचता है कि यार इसमें क्यों लूँ। अब ऑप्शंस आते हैं कि भाई चलो ठीक है, स्कीम वाला भी काफ़ी महंगा हो गया क्योंकि इंसान एग्रीमेंट जीपीए बिल पे लेगा और दूसरी चीज़ भी महंगी है, तो और ऑप्शंस क्या है। देखो, जिनका बजट है उनके लिए तो कोई भी चीज़ महंगी नहीं है। उनके लिए मैं आपको सबसे मेन चीज़ बता देता हूँ कि रेजिडेंशियल में आप जा सकते हैं। अगर आपका बजट अच्छा है, टू सी आर के लमसम में दो पाँच, दो दस, दो बीस तक का बजट आपका है, तो आप 300 मीटर में जाइए, यानी कि रेजिडेंशियल प्लॉट। रेजिडेंशियल में भी स्पेसिफाई मैंने कर दिया कि इस सेक्शन में जाइए। एंड यूजर हैं तो 60 मीटर, 120 मीटर, एक सौ बासठ मीटर, 90 मीटर ले सकते हैं, ये एंड यूजर के हिसाब से बहुत है। इसका कारण क्या है कि देखो, एक लाख रुपए का रेट एक वाजिब रेट होता है, एक बेस रेट होता है, उसके बाद थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता है क्योंकि इस पे जाके सैचुरेशन हो जाती है। भाई अब ग्रेटर नोएडा में भी लोगे तो कम से कम इतनी चीज़ें हैं कि वहाँ आदमी आके रह सकता है, है ना। रेजिडेंशियल आपका हो गया, आप अगर इन्वेस्टमेंट पर्पज से देख रहे हैं तो रेजिडेंशियल आप ले सकते हैं। उसके बाद आती है इंडस्ट्रियल प्लॉट। देखो, इंडस्ट्रियल प्लॉट में काफ़ी बूम अप आएगा, क्यों? Yamuna authority और जो ऑफिसर्स हैं, जो ऊपर के अधिकारी हैं अपनी यूपी गवर्नमेंट के, सभी का फोकस ये कि एयरपोर्ट के आसपास, एयरपोर्ट जो आपको पता है कि कार्गो का सबसे बड़ा हब बन रहा है। अब कार्गो को चलाएगा कौन? इंडस्ट्री। तो इंडस्ट्री पे सबसे ज़्यादा फोकस है। इंडस्ट्रियल में इन्वेस्ट करना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। रेंटल का एक सबसे बड़ा सोर्स इंडस्ट्री हो सकती है। ग्रेटर नोएडा में आप अगर 300 मीटर में इंडस्ट्री रेंट पे लेने जाओगे तो साठ हज़ार रुपये से लेकर अस्सी हज़ार रुपये तक का किराया आपसे वसूल करेंगे, यानी कि बीस, बीस रुपये स्क्वायर फीट का वो आपसे आज की डेट में किराया ले रहे हैं। बाकी जिसकी जैसी मशीनरी है, जैसा बना हो उसके हिसाब से अप एंड डाउन हैं। तो <clears throat> कहीं ना कहीं आपको रेंटल इनकम जनरेट हो गई।
तीसरी सबसे बड़ी चीज़ इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करने की है कि भाई आपके बच्चे हैं, आप ना करो आपके बच्चे, तो कहीं ना कहीं जब आप कहते हैं ना कि माहौल का फ़र्क पड़ता है, अगर दस लोगों के बीच में दस आपके, अगर वो एक कोट्स है कि अगर आप अपने माहौल को या अपने ग्रुप को देखकर मोटिवेट नहीं होते तो आपका ग्रुप खराब है, यानी कि आपको मोटिवेशन नहीं मिलता कुछ करने का तो आप उस ग्रुप को तुरंत चेंज कर दो। तो यही है कि भाई अगर आपका ग्रुप बहुत अच्छा होगा, आप कुछ भी ना करें तो आपको वही ग्रुप बता देगा कि यार छोटा सा कंपोनेंट है, ये फैक्ट्री लगा ले, इसमें इतनी बचत है, हम पे ये कर नहीं रहे तो तू इसमें लगा ले। तो वो एक एक आपकी फैमिली के लिए भी एक एक पाथवे हो जाएगा कि बच्चा बड़ा है, क्या है, कुछ नहीं कर रहा है। तो इंडस्ट्री हो गया, मैंने बताया रेजिडेंशियल, इंडस्ट्रियल। उसके बाद आते हैं आपके किसान कोटे के प्लॉट। किसान कोटा छोटे बजट में बहुत अच्छी चीज़ है, जिनका बजट कम है। इसमें कारण क्या है कि इसमें एक तो टिकट साइज कम है, जैसे अथॉरिटी में साठ मीटर फिक्स हो गया, अब Yamuna authority के किसान कोटे में आपको आपका पचास मीटर से लेकर पच्चीस स्क्वायर मीटर तक साइज मिल जाएगा। रेट की बात करें तो रेट भी काफ़ी कम है अगर अथॉरिटी के प्लॉट से देखे जाएँ। बस इसमें और उसमें डिफरेंस ये कि वो अभी अनरजिस्टर्ड है किसान कोटे वाले और अथॉरिटी के रजिस्टर्ड आपको मिल जाएंगे। तो मैंने तीन चीज़ बताई, रेजिडेंशियल हो गया, इंडस्ट्रियल हो गया, किसान कोटा हो गया। इसके बाद आते हैं आबादी के प्लॉट। आबादी के वो प्लॉट जो गांव की सीमा से लगे हुए होते हैं, उसमें आपको खाली ज़मीन मिल जाएंगी और गांव के प्लॉट भी आपको मिल जाएंगे जो गांव से लगे हुए होते हैं। इसमें भी अच्छा अप्रिसिएशन जाएगा क्योंकि जब सराउंडिंग प्रॉपर्टी काफ़ी हाइक हो जाएगी, बन जाएगी, डेवलप हो जाएगी, तो आपके ये प्लॉट भी काफ़ी अच्छे। इनका ये प्लस पॉइंट है कि आपकी रजिस्ट्री और दाखिल खारिज आज ही आपके नाम हो जाएगी। इसके बाद आता है आपका एग्रीकल्चर लैंड, आप यहाँ पर परचेज कर सकते हैं, कृषि की भूमि जो कि लगभग एक बीघे से स्टार्ट होता है रजिस्ट्री होना। उसके बाद आता है मुआवजे वाली ज़मीन, जिनका निकट भविष्य में आपको कंपनसेशन मिलेगा। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस मैं आपको दे रहा हूँ। और हाँ, ये ऑप्शंस ग्रेटर नोएडा के नहीं, Yamuna authority के हैं। और लास्ट में एक ऑप्शन है, वो ऑप्शन है एंड यूजर के लिए कि आप अगर आप रहना चाहते हैं, Yamuna authority में रहना चाहते हैं आज ही, तो आप जो बिल्डर प्रॉपर्टी जैसे गौर है, उसके बाद जैसे बिल्डर्स के फ्लैट्स हैं, जैसे ओएसिस है, सुपर ओएसिस भी डेवलप है, मतलब लोग रह रहे हैं। उसके बाद आपका एटीएस है, अभी एस भी लेके आ रहा है, तो एस लेकिन टाइम लगाकर थोड़ा एस भी लेके आ रहा है, सुपर टेक है, ग्रीन बे है, मतलब बहुत सारे ऐसे बिल्डर्स हैं जहां आप रह सकते हैं आके। तो साथियों, ये एक पूरी स्टडी थी कि कहाँ कहाँ आप Yamuna authority में निवेश कर सकते हैं। अगर आप ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के बारे में जानना चाहते हैं कि कौन सा सेक्टर बेस्ट है या क्या हम लोग अच्छी चीज़ ला सकते हैं, तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में कोई त्रुटि या कोई खामी लगी हो या कुछ मैं और ऐड ऑन कर सकूँ तो आप कमेंट बॉक्स में ऐड कीजिएगा। हो सकता है नेक्स्ट पार्ट लेकर मैं इसी के लिए आऊँ और प्रॉपर चीज़ें आपके लिए मैं बनाता हूँ। जो भी चीज़ें मुझे बहुत अच्छा लगता है, आपकी काफ़ी कॉल्स आती हैं, काफ़ी मैसेजेस आते हैं, इवन शॉर्ट्स डालता हूँ उस पर भी काफ़ी, क्योंकि कई बार क्या होता है लॉन्ग वीडियो का टाइम नहीं होता है तो मैं शॉर्ट्स में भी डाल देता हूँ कि ये ये चीज़ें होने वाली हैं, तो आप उस पर भी बने रहिए क्योंकि वो भी एक अच्छी चीज़ है। वीडियो सेक्शन में जाके शॉर्ट सेक्शन में आप उसको देख सकते हैं।
मेरी वीडियोस को और लोगों तक भी शेयर करें, क्योंकि अभी 22 अक्टूबर का सुनने में आ रहा है कि स्कीम आ रही है। देखो ऑथेंटिकेशन का तो ये है कि जैसे ही न्यूज़ चैनल्स डालते हैं, जो भी बड़े बड़े जैसे दैनिक जागरण जैसे या जो भी न्यूज़ है, वो अगर जैसे ही अपडेट देते हैं हम लोग तुरंत आपको बताते हैं। यही हमारी ऑथेंटिकेशन है। बाकी जो इनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल होते हैं अथॉरिटी के, एक्स पे जो भी ये लोग डालते हैं, उसको भी हम लोग आपको पहुंचाने का प्रयास करते हैं। अब क्या-क्या चीज़ें इंटरनल हो रही हैं, क्या कोर्ट में चल रहा है, उसका मामला अथॉरिटी और कोर्ट का होता है, तो वो, वो लोग जाने। हमारी वीडियो आप अपने फैमिली को, अपने दोस्तों को ग्रुप में शेयर कर सकते हैं। अगर आपका ग्रुप है इन्वेस्टर्स का तो उसमें आप शेयर कर सकते हैं, ताकि वो सारे ग्रुप को जानकारी हो जाए कि कैसे कैसे करना है, सबको एक आइडिया हो जाए, सबके विचार मिलके जब एक विचार बने तब आप यहाँ पर निवेश करें। बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं, बहुत अच्छा टाइम चल रहा है। देखो भाई डाउन है अभी, तो बहुत अच्छा टाइम है कि आप यहाँ निवेश करेंगे तो बहुत रिटर्न अच्छा लेकर जा सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, हमारा नंबर मेंशन है। और मैं श्री जी से ये प्रार्थना करूंगा कि आपके सारे विशेष सारे सपने पूरे हों, चाहे वो किसी भी क्षेत्र के हों, रियल एस्टेट हो या अपने जीवन के हों। तो महारानी की कृपा आप सभी बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।